हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर आपसे अपनी एक ट्रिक शेयर करूंगा और ट्रिक रहेगी यमुना नदी की सात प्रमुख सहायक नदियां। यमुना नदी की जो सात प्रमुख सहायक नदियां हैं, उन सहायक नदियों के नाम हम ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। दोस्तों, मैंने इसकी जो ट्रिक बनाई है बहुत ही सरल है, आसान है, आपको याद हो जाएगी और उस ट्रिक से ही आपको इन सातों नदियों के नाम भी याद हो जाएंगे। तो दोस्तों, आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और इस ट्रिक को समझें। सबसे पहले जान लेते हैं कुछ यमुना नदी के बारे में। तो यमुना नदी गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है, जो यमुनोत्री उत्तर काशी से 30 किलोमीटर उत्तर गढ़वाल में और यमुनोत्री नामक जगह से निकलती है और प्रयाग, जिसको इलाहाबाद कहते हैं, में गंगा में या गंगा से मिल जाती है यमुना नदी। और यो यमुना का उद्गम स्थान हिमालय के हिमाच्छादित श्रृंग बंदरपुंछ, ऊंचाई 6200 मीटर से 7 से 8 मील उत्तर पश्चिम में स्थित कालिंद पर्वत पर है, जिसके नाम पर यमुना को कलिंदजा अथवा कालिंदी कहा जाता है। तो दोस्तों, अब जानते हैं सहायक नदियां। तो जो यमुना नदी की सात प्रमुख सहायक नदियां हैं वो इस प्रकार हैं: केन, बेतवा, छोटी सिंध, हिंडन, सेंगर, चंबल और टोंस। तो देखिए, आपको ध्यान से एक बार इन सातों नदियों के नामों को पढ़ लेना है, क्योंकि हम यहाँ नदियों के नाम की ट्रिक बना रहे हैं, तो आपको ट्रिक्स में नदियों के नाम ही याद रखना है और नदियों के नाम ही आपको याद आ जाएंगे। ध्यान से पढ़ लीजिए इनको: केन, बेतवा, छोटी सिंध, हिंडन, सेंगर, चंबल और टोंस। अब देखिए ट्रिक जानते हैं और ट्रिक से आपको इन नदियों के नाम याद हो जाएंगे। ट्रिक देखिए, ध्यान से जाने उसको। के बी सी, के बी सी तो आपको याद हो ही जाएगा। के बी सी और के को साइलेंट रखना है, क्योंकि ये मैंने सेंटेंस जो बनाया उसको के जोड़ने के लिए लिया। के बी सी के हिस्से चाटो। अब आप समझ गए होंगे के बी सी के हिस्से चाटने को बोला है। चाटना आप समझते हैं, हिस्से भी आप समझते हैं, और के बी सी आप कौन बनेगा करोड़पति, इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि के बी सी के हिस्से चाटो। अब देखिए इससे हम किस तरीके से सातों नदियों के नाम याद करते हैं। के बी सी के हिस्से चाटो तो के से हो जाएगा केन नदी, बी से हो जाएगा बेतवा नदी, सी से हो जाएगा छोटी सिंध नदी, सिंध नदी लिखा है पर ये छोटी सिंध है, सिंध नदी, इसको साइलेंट रखना है के के लिए। हिस्से के ही से बन जाएगा हिंडन नदी, से से बन जाएगा सेंगर नदी, चाटो के चा से बन जाएगा चंबल नदी, टो से हो जाएगा टोंस नदी। तो देखा दोस्तों आपने, आप इन शब्दों से ही आपको नदियों के नाम याद आ जाएंगे कि के से केन ही केन नदी बनेगा, बी से बेतवा नदी बन जाएगा और सी से सिंध नदी बन जाएगा, ही से हिंडन नदी याद आ जाएगी आपको, से से सेंगर नदी बन जाएगा, चा से चंबली नदी याद आएगी आपको और टो से टोंस नदी ही होती है, ये नाम आपको याद आ जाएगा। तो देखा दोस्तों आपने कितनी आसान ट्रिक है के बी सी के हिस्से चाटो। तो आप इस ट्रिक को याद रखें, उस ट्रिक के माध्यम से आप सातों प्रमुख सहायक नदियां यमुना नदी की आपको याद हो जाएंगी। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको ये मेरा वीडियो और मेरी ट्रिक अच्छी लगी होगी और मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.